Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल the speed study में एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग जो है अपना एक एक कदम बढ़ाते हुए मध्यकालीन इतिहास के आखिरी चरण पर आ पहुंचे हैं। एक तारीख से आपका नया बैच स्टार्ट होगा जो कि मॉडर्न हिस्ट्री से होगा। और हमने बताया है कि अगर आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन हिस्ट्री का नहीं रहेगा जो आपको यहां से बाहर का मिल जाए। आप सिर्फ दो काम करिए। पहला काम ये करिए कि आप हमारे साथ जुड़े रहिए, हम जो बताते हैं उसको देखिए। उसके बाद आप कहीं का भी प्रीवियस पेपर उठाकर देखिए, अगर उसमें से आप जितना अभी तक मैं बताया हूं उसमें से उस प्रश्नों अगर उस उन प्रश्नावलियों से कोई प्रश्न बनता है तो मैं गारंटी करता हूं कि आप उसको जरूर सॉल्व कर लेंगे। तो इसके बाद जो अगला टॉपिक हमारा रहेगा वो मध्यकालीन के बाद जो है आधुनिक पढ़ेंगे। आधुनिक के बाद फिर हम लोग आएंगे एंशिएंट हिस्ट्री में, यानी कि प्राचीन भारत पर। ठीक, तो आज का जो टॉपिक है हमारा, आज का टॉपिक है हमारा जहाँगीर। हम लोग पढ़ रहे थे, जहाँगीर पर हम लोग चर्चा कर रहे थे और वहां पे हमने बताया था कि नूर जहां जो थी उनकी मां असमत बेगम और उनके पिता, ठीक, उनके पिता जो थे उन्हीं को जहाँगीर ने एतमादुद्दौला की उपाधि दी थी और उनका मकबरा बनवाया था आगरा में। और एतमादुद्दौला के मकबरे की बात एक राज है जो कि हम लोग चर्चा करेंगे जब ताजमहल बताएंगे। तो ताजमहल और एतमादुद्दौला का जो मकबरा है दोनों में एक चीज कॉमन है। अगर आपको पता हो तो कमेंट कीजिएगा, नहीं पता हो तो आप जब शाहजहां इसके बाद बताऊंगा तो उसमें जब ताजमहल की चर्चा करूंगा तो वहां हम लोग बताएंगे। ठीक, तो अभी जो हम लोग देख रहे हैं उसके आगे हम लोग देख रहे थे, क्या देख रहे थे कि आपका जो है सोलह सौ सत्रह ईस्वी में, ठीक, सोलह सौ सत्रह ईस्वी में जो जहाँगीर था इसने अपने पुत्र खुर्रम को इसने अपने पुत्र खुर्रम को जो है अभियान पर भेजता है अहमदनगर मिशन पर। कहां पर? अहमदनगर मिशन, अहमदनगर मिशन पर भेजता है। किसको? खुर्रम को भेजता है। अपने पुत्र खुर्रम को सोलह सौ सत्रह ईस्वी में अहमदनगर मिशन पर भेजता है। और ये अहमदनगर कहां पे है? ये अहमदनगर है महाराष्ट्र।
ठीक, और यहीं पर खुर्रम जो था अपना नाम क्या रखता है? शाहजहां रखता है। ठीक, तो खुर्रम ने अपना नाम शाहजहां किस अभियान पर रखा था? अहमदनगर मिशन पर रखा था, जो कि सोलह सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था। एक चीज और, जो जहांगीर का जहांगीर का काल था, जहांगीर के समय को कहते हैं इतिहास का इतिहास का स्वर्ण काल। ठीक, तो इतिहास का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है? इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है जहांगीर के शासन को। तो जहांगीर का जो शासन था वो इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है। और इतिहास का स्वर्ण काल नहीं, इसको आप लोग कहेंगे चित्रकला का स्वर्ण काल। किसको? चित्रकला का स्वर्ण काल। इतिहास का स्वर्ण काल तो आपका दो है, एक आपका गुप्त वंश था, गुप्त काल जो था वो इतिहास का स्वर्ण काल था, प्रथम गोल्डन एरा ऑफ हिस्ट्री, और द्वितीय गोल्डन एरा ऑफ हिस्ट्री जो है वो आपका मुगल काल पूरा आ जाएगा। ठीक, तो जो चित्रकला का स्वर्ण काल है उसे का मतलब किसको कहेंगे? जहांगीर के समय को क्या कहेंगे? चित्रकला का स्वर्ण काल। इसी के बाद इसी के बाद जहांगीर के जो प्रसिद्ध चित्रकार थे ना, जहांगीर के जो प्रसिद्ध चित्रकार थे उनका नाम था उस्ताद मंसूर खान। ठीक, तो जहांगीर के जो प्रसिद्ध चित्रकार थे उनका क्या नाम था? उस्ताद मंसूर खान। उसके बाद देखिए सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जहांगीर की मृत्यु हो जाती है लाहौर में। सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जहांगीर की मृत्यु हो जाती है और कहां पे होती है? लाहौर में। चूंकि इनकी मृत्यु लाहौर में होती है इसीलिए इनका मकबरा भी कहां पे है? इसीलिए इनका मकबरा भी लाहौर में है। ठीक, तो चूंकि इनकी मृत्यु लाहौर में होती है इसीलिए इनका मकबरा भी कहां पे है? लाहौर में है। फिर देखिए अगर इनकी आत्मकथा की बात की जाए तो इनकी आत्मकथा का नाम था तुजुक ए जहांगीरी। तुजुक ए जहांगीरी, या इसी का एक नाम और था क्या? जहांगीर नामा।
ये अपनी ऑटोबायोग्राफी पूरी नहीं कर पाए थे, इसीलिए प्रश्न बनता है कि जहांगीर की आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी या जहांगीर नामा को पूरा किसने किया था? तो पूरा किया था मौत बिंद खान ने, मौत बिंद खान ने। तो मौत बिंद खान ने इसे पूरा किया था तुजुक ए जहांगीरी को। ठीक, तो ये था हमारा जहांगीर के विषय में जो शेष बचा हुआ भाग था वो सारा था। इसके बाद मुगल वंश का जो आखिरी शासक, वो आखिरी नहीं अगला शासक बनता है वो बनता है कौन? शाहजहां बनता है। कौन बनता है? शाहजहां बनता है। ठीक, तो मुगल वंश का जो अगला शासक बनता है वो शाहजहां बनता है। कब बनता है? सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शाहजहां बनता है। कब? सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में। और शाहजहां का जो काल था ना, उसे जो है इसके काल को स्वर्ण का स्वर्ण काल ऑफ आर्की यानी कि गोल्डन एरा ऑफ आर्किटेक्चर, ठीक, यानी कि स्थापत्य का स्थापत्य का स्वर्ण काल। तो अगर प्रश्न पूछ लिया जाए कि स्थापत्य का स्वर्ण काल किसे कहते हैं, तो वो जहांगीर शाहजहां के समय को स्थापत्य का स्वर्ण काल कहते हैं। इसी के समय में जो है लाल किला बना था, इसी के समय में ताजमहल प्रसिद्ध इमारत, दुनिया की प्रसिद्ध इमारत ताजमहल का निर्माण इसी के समय में हुआ था। लाल किले का निर्माण इन्हीं के समय में हुआ था, जामा मस्जिद का निर्माण इन्हीं के समय में हुआ था। बहुत सारी इमारतें ऐसे बनी थी शाहजहां के समय में। इसीलिए शाहजहां का जो काल था वो क्या कहलाता है? इतिहास का स्वर्ण काल कहलाता है, स्थापत्य का स्वर्ण काल कहलाता है। ठीक, तो चलिए हम चर्चा करते हैं शाहजहां के बचपन का नाम जो था, शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था। ठीक, शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था और इसका जन्म हुआ था पंद्रह सौ बानवे में हुआ था। जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ बानवे में हुआ था। तो शाहजहां का जन्म पंद्रह सौ बानवे में होता है। शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था और शाहजहां का जो काल कहलाता है उसे क्या कहते हैं? स्थापत्य का स्वर्ण काल। इसी के बाद सोलह सौ बारह ईस्वी में सोलह सौ बारह ईस्वी में इसका विवाह होता है अर्जुमंद बानो बेगम से। विवाह होता है किससे?
अर्जुमंद बानो बेगम। अर्जुमंद बानो बेगम से इसका विवाह होता है। इसी का नाम था क्या? मुमताज महल, जिसकी याद में शाहजहां ने ताजमहल बनाया था। क्या नाम था? मुमताज महल या अर्जुमंद बानो बेगम। सोलह सौ इकतीस ईस्वी में अपने चौदहवें बच्चे को जन्म देते समय प्रसव पीड़ा से इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक, अपने चौदहवें बच्चे को जन्म देते समय प्रसव पीड़ा में इनकी मृत्यु हो गई थी मुमताज महल की। इसी के बाद देखिए, इनके चौदहवें बच्चे को जन्म देते समय तो इनकी मृत्यु हुई थी, लेकिन इनके चार पुत्र और तीन पुत्री जीवित थी। तो कौन कौन था देखिए, औरंगजेब, दारा शिकोह, शाह शुजा और औरंगजेब, दारा शिकोह, शाह शुजा, मुराद। ठीक, चार पुत्र थे इनके और तीन पुत्री थी। चार पुत्र और तीन पुत्री थी, जहां आरा, रोशन आरा। ठीक, चार पुत्र तीन पुत्री थी, जहां आरा, रोशन आरा और गौहर आरा। ठीक, तो शाहजहां की जब पत्नी की मृत्यु होती है तो इनके चार पुत्र जीवित थे और तीन पुत्री जीवित थी। देखिए सोलह सौ इकतीस ईस्वी में सोलह सौ इकतीस ईस्वी में ये मर जाती और सोलह सौ इकतीस ईस्वी में ही ताजमहल का निर्माण शुरू होता है। तो ताजमहल का निर्माण सोलह सौ इकतीस ईस्वी में शुरू होता है, लेकिन बाईस वर्ष लगते हैं इसको बनने में। कितना? बाईस वर्ष। और सोलह सौ तिरपन ईस्वी में बनकर तैयार होता है।
सोच लीजिए, बाईस वर्ष लग जाते हैं इसको बनने में। सोलह सौ इकतीस ईस्वी में इसका निर्माण शुरू होता है, सोलह सौ तिरपन ईस्वी में ये बनकर तैयार होता है। वहीं अगर हम इसका जो संगमरमर मंगवाया गया था, तो प्रश्न बनता है कि संगमरमर कहां से आया था? तो ये राजस्थान के मकराना शहर से आया था। राजस्थान के मकराना से, राजस्थान के मकराना से जो है इसका संगमरमर आया था। वहीं अगर आगे बात करें तो इसके जो मुख्य मिस्त्री थे वो उस्ताद ईसा थे, और इसके जो यानी कि स्थापत्यकार जो थे वो थे उस्ताद अहमद लाहौरी। ठीक, उस्ताद अहमद लाहौरी ये जो थे ये इसके स्थापत्यकार थे, मतलब इसकी संरचना इन्होंने बनाई थी। किसने संरचना किसने बनाई थी? उस्ताद अहमद लाहौरी ने। और इसके जो प्रमुख मिस्त्री थे, इसके प्रमुख मिस्त्री जो थे, प्रमुख मिस्त्री जो थे वो थे उस्ताद ईशा। तो उस्ताद ईशा इसके मिस्त्री थे प्रमुख, और इसकी जो संरचना बनाई थी वो किसने बनाई थी? उस्ताद अहमद लाहौरी ने बनाई थी। ठीक, और इसकी कला जो थी ये आपकी किस कला पर थी? तो पित्रा दुरा शैली। ठीक, पित्रा दुरा शैली क्या है? इसमें है कि संगमरमर को संगमरमर को काट कर, ठीक, संगमरमर को काट कर उसमें फूल की तरह बना करके, फूल और पत्तियों को तरह बना करके रंग भर कर तराशना, रंग भर करके तराशने की कला ही क्या कहलाती है? पित्रा दुरा शैली कहलाती है। ठीक, तो पित्रा दुरा शैली कहलाती है। वहीं अगर हम बात करें कि सबसे पहले, अब इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, दो दो क्वेश्चन इससे बनते हैं जो प्रमुख क्वेश्चन है। प्रश्न बनता है कि सबसे पहले संगमरमर का प्रयोग किसमें किया गया था? संग सबसे पहले संगमरमर का प्रयोग किसमें किया गया था? तो हाजी बेगम के द्वारा बनाए गए हुमायूं के मकबरे में करवाया गया था। किसमें? हुमायूं के मकबरे में।
ठीक, तो सबसे पहले संगमरमर का प्रयोग किसमें किया गया था? हुमायूं के मकबरे में किया गया था। वहीं अगर बात करें कि पित्रादुरा शैली से सबसे पहले बनने वाला आ, सबसे पहले बनने वाला आ, भवन कौन सा था, ठीक, या कौन सी इमारत थी, तो पित्रादुरा शैली में बनने वाली सबसे पहली इमारत थी जो अभी अभी हमने बताया, क्या बताया, इसी के पहले हमने बताया था जहाँगीर वाले में, तो जो एतमादुद्दौला का मकबरा बना था उसमें सबसे पहले इसका इस्तेमाल होता है, एतमादुद्दौला का मकबरा। तो ये दो चीज प्रश्न में बनता है। जैसे प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि पित्रादुरा शैली का प्रयोग सबसे पहले किस इमारत में किया गया, चार ऑप्शन रहेंगे, उसमें ताजमहल भी रहेगा, तो आपको क्या लगाना है, एतमादुद्दौला का मकबरा। वहीं अगर संगमरमर की बात की जाए कि संगमरमर का प्रयोग सबसे पहले कहां पे हुआ था, तो आपका हुमायूं के मकबरे में हुआ था। ठीक, तो ये चीज था। इसके बाद इसके बाद जो हमारा चर्चा है शाहजहां के विषय में, जो अगली बातें हैं वो हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। ठीक, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। सारी बातें सारी बातें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, कोई भी बिंदु ऐसा नहीं रहेगा जो आपको ना पता हो। ठीक, तो आप हमारे साथ बने रहिए, आपको इसका फायदा जरूर मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक, सब चीज मैं यहाँ पे बताऊंगा, जो चीजें आपको पैसा देकर मिलती हैं वो सारी चीजें मैं आपको यहाँ पे फ्री में बताऊंगा। आप हमारे साथ बने रहिए, अपना प्रेम और स्नेह बनाए रखिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले।